Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी का अच्छे होंगे। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं और वो है क्लास टेन का इंग्लिश, ठीक है। फर्स्ट फ्लाइट बुक से chapter five the hundred dresses one short questions and answers, ठीक है। आज हमने और दिन हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स करते थे, आज हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का प्रैक्टिस करेंगे जो कि आप लोगों का जैसा कि सिलेबस में एग्जामिनेशन में पैटर्न में पूछा गया है, एक या दो नंबर में पूछा जाएगा, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चंस जो कि एक दो नंबर में आपको पूछेंगे और ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, चैप्टर फाइव से हैं ये। Wanda पेट्रॉन्स्की आप लोगों को याद होगा, उसी से रिलेटेड है ये। और इस वीडियो में जो है तीन शॉर्ट क्वेश्चंस जो हैं मेंशन किए गए हैं, ठीक है। सो आप लोग जो है वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं, ठीक है। आप लोगों से जब पूछा जाता है कि आपने ये वीडियो मैंने रिलीज़ किया है, आपने इसे देखा, तो आपका क्या जवाब आता है कि हाँ सर हमने स्क्रीनशॉट ले लिया। तो स्क्रीनशॉट नहीं लीजिए, ठीक है, मतलब लीजिए लेकिन आप उसे वीडियो को पहले देख लीजिए, उसे सुन के समझ लीजिए, उसके बाद आप उसको स्क्रीनशॉट लेके नोट डाउन कीजिएगा, ओके। माने लास्ट वाला आप लोग फर्स्ट में कर देते हैं तो वैसे में आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। समझ में आ जाएगा तो फिर आप उसे अपने अनुसार भी आंसर को लिख सकते हैं, okay. Question number one, where does Wanda live? Very important question, ठीक है। Wanda जो है वो कहाँ रहती थी? What kind of place do you think it is? और वो जिस जगह पर रहती थी वो प्लेस कैसा था, ठीक है, किस प्रकार का था वो जगह जहाँ से वो आती थी स्कूल के लिए। तो very simple answer, Wanda Petronski lives at Boggins Heights, ठीक है, ये प्लेस का नाम है। Wanda कहाँ रहती थी? बोगिन्स हाइट्स पे रहती थी। और फिर ये तो हमने बता दिया, where does Wanda live, Boggins Heights. What kind of place do you think it is? वो कैसी जगह थी? It is not a clean place, ठीक है, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो एक साफ सुथरी जगह नहीं थी। It is muddy, ठीक है। जहाँ तहाँ आपने टेक्स्ट बुक रेडी किया होगा, देखे होंगे कि जहाँ तहाँ जो है कचरा वगैरह फेंका रहता था, नाली वगैरह सीवरेज ड्रेनेज वगैरह का बढ़िया व्यवस्था नहीं था और काफ़ी मडी एरिया था, कीचड़ वाला एरिया था, ठीक है। कैसे हमें ये पता चला? Wanda's feet are usually caked with mud, कि Wanda के जो पैर थे वो हमेशा मड यानी कीचड़ से सने हुए रहते थे, ठीक है। तो ये देखकर हमें पता चलता है कि उसका एरिया जो है वो क्लीन साफ सुथरा नहीं था, ठीक है। Come to the next question, question number two, did Wanda have a hundred dresses? Why do you think she said so? ठीक है, did Wanda have hundred dresses? क्या Wanda के पास जो है hundred dresses था?
Why do you think she said so? ठीक है, तो वो जब उसके पास था या नहीं था, यदि था तो ठीक है, नहीं था तो वो ऐसा क्यों कहते थे? हम लोग जान रहे हैं कि वो उसके पास 100 dresses नहीं था, तो लेकिन फिर भी वो ऐसा क्यों कहते थे कि हाँ मेरे पास 100 dresses है, ऐसा बोल के, ठीक है। तो इसका आंसर होगा Wanda did not have a hundred dresses. Actually में Wanda के पास 100 dresses नहीं था, ठीक है। She said this to counter the fun. Actually क्या था, जो गर्ल्स थी, खासकर, अ, जो पैगी थी या और दूसरी लड़कियां थी, ये लोग उसे चिढ़ाया करती थी। तो उस, अ, मतलब चिढ़ाने को लेकर ये उसका एक काउंटर करती थी, मतलब एक तरह से जवाब देना बोलो, ठीक है। बार बार आपको बोलेगा कि तुम्हारे पास कितना ड्रेस है, तुम्हारे पास कितना ड्रेस है, तुम्हारे पास कितना ड्रेस है, तो जाहिर सी बात है कि आप बोलोगे कि हाँ मेरे पास 100 ड्रेस है। उसी प्रकार से ये भी जवाब देती थी। She said this to counter the fun, ठीक है, उन लोग उसका जो मजाक उड़ाया जाता था उसका सामना करने के लिए, ठीक है। Other children made fun of her due to her only one dress. और जो दूसरे बच्चे थे उस क्लास में, other children made fun of her, ठीक है, उसका मजाक उड़ाया करते थे। क्यों मजाक उड़ाया करते थे? Due to her only one dress, क्योंकि वे जानते थे कि उसके पास सिर्फ एक ही ड्रेस है, इसीलिए उसका मजाक उड़ाया करते थे। और वो बोलते थे कि मेरे पास कितने ड्रेस हैं, 100 dresses हैं। Question number 3, who did Maddie think would win the drawing contest and why? ठीक है, Maddie के अनुसार Maddie क्या सोचती थी कि जो ड्राइंग कंपटीशन था, ड्राइंग कॉन्टेस्ट था, उसको कौन जीतेगा, ठीक है, और क्यों, क्यों ऐसा Maddie सोचती थी। तो Maddie thought that Peggy would win the girls medal, यानी गर्ल्स की ओर से जो है Maddie को लगता था कि निश्चित ही पैगी जो है वो ड्राइंग कंपटीशन को जीतेगी, ठीक है। Peggy would win the girls medal, यानी गर्ल्स की साइड से मेडल किसको मिलेगा, पैगी को मिलेगा। क्यों मिलेगा, वाई पूछ रहा है। She drew better than anyone else in the room, ठीक है, और क्यों, क्योंकि वो उस रूम में, यानी जो लोगों का रूम था, रूम नंबर 13 आप लोगों को याद होगा, उस रूम में सबसे अच्छा वो ड्राइंग करती थी। इवन वो किसी का जैसे न्यूज़पेपर में या किसी जगह पर किसी का फेस देख लेती थी, चित्र वगैरह, तो वो उसको एकदम हूबहू कॉपी कर लेती थी। तो इसीलिए, अ, Maddie ने ऐसा एजम्पशन किया कि पैगी जो है वो ड्राइंग कंपटीशन निश्चित जीतेगी, ठीक है, लड़कियों की ओर से, ठीक है। और लड़कों की ओर से किसने जीता ये हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर बनाएंगे तो उसका डिस्कशन करेंगे। सो लर्नर्स, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, where does Wanda live, what kind of place do you think it is. Question number 2, did Wanda have 100 dresses, why do you think she said so. Question 3, why did Maddie think would win the drawing contest and why, ठीक है। So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.